एक परसन का मेरे पास सवाल आया कि हमारी लाइप में बहुत सारी ऐसी चीज़े होती हैं जिनें पूरा करने के लिए में बहुत सारे साई और गलत काम करने पड़ते हैं तो फिरम खुस कैसे रहें? एक एकजामपल देता हूं सुनिएगा एक साठ साल के बुज़ुर्ग अपने तीन दिन का इलाज के बाद छुटी ले रहे थे होस्पिटल से तो डॉक्टर ने उन्हें बिल थमाया और बोला कि आपका इलाज तो फ्री में हुआ है लेकिन आपको तीन दिन का वेंटी लिटर का किराया देना पड़ेगा ये देखकर वो बुज़ुर्ग की आँखों में आशू आ गए तो डॉक्टर ने पूछा कि अगर आपके पास किराया नहीं है तो आप परेसान मत हो वो किराया भी आपसे नहीं लिया जाएगा तो उस बुज़ुर्ग ने डॉक्टर से बोला कि नहीं ऐसी बात नहीं है कि मेरे पास किराया नहीं है बस मैं ये देखकर सोच रहा हूँ कि एक दिन का वेंटिलेटर का किराया अगर 5000 रुपे है तो इस बीती हुई जिंदिगी में जितने दिन जिसके वेंटिलेटर पे रहा हूँ उसको कितना चुकाना पड़ेगा मेरे दोस्त आपकी लाइव में ऐसी बहुत सारी चीजे होती हैं जिने आप पूरा नहीं कर सकते चुका नहीं सकते इसलिए आपके आज पास कोई भी एक वज़ा अगर आपको मिलती है ना खुस होने की तो खुस हो जाओ